नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज के क्लास में। दोस्तों आज के क्लास में हम लोग देखने वाले हैं types of soil erosion. Now types of soil erosion में various types of soil erosion हम लोग डिस्कस करेंगे। डिस्कस करेंगे एग्जॉस्टिवली, बहुत ही डिस्क्राइबली हम लोग डिस्कस करेंगे रिल इरोजन के बारे में। रिल इरोजन क्या होता है, गली इरोजन क्या होता है, शीट इरोजन क्या होता है, इन तीनों में क्या सिमिलैरिटीज है, राइट। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे स्प्लैश इरोजन के बारे में, डिस्कस करेंगे स्लिप इरोजन के बारे में। वैसे तो स्लिप इरोजन शायद हम लोगों ने जियोमॉर्फोलॉजी में अच्छे से पढ़ लिया था, बट अगेन इसमें हम लोग और भी अच्छे से डिस्कस करेंगे। डिस्कस करेंगे स्ट्रीम इरोजन क्या होता है, बैंक इरोजन क्या होता है, सी शोर इरोजन क्या होता है। तो ये सारे various types of soil erosion को हम लोग प्रॉपर इनहांस तरीके से यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। बट शुरुआत करने से पहले दोस्तों let me remind you that geography optional के Hindi as well as English दोनों में हम लोगों ने Smart Classes ऑलरेडी लॉन्च किए हुए हैं और उसके Smart Classes ऑलरेडी रन कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको एक्सेस करना है तो what you can do is like आप स्मार्ट रैंकर्स एजुकेशन ऐप को गूगल प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और इसकी लिंक नीचे में डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और भी अगर कुछ ज़्यादा जानकारी आपको लेनी है तो हमारे ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर पे भी आप हमारे टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
सबसे पहला रिल इरोजन। देखो कभी-कभी आपने फील्ड्स में ऐसा देखा है, ऐसे जो है ना रन ऑफ, मतलब सोचो अगर पानी गिरेगी तो नो डाउट पानी तो इधर से गड़गड़ा गड़गड़ा के नीचे चली जाएगी ना, तो जब गड़गड़ा कर नीचे आती है ना पानी, उसको हम लोग रन ऑफ कहते हैं, राइट। अब जब भी पानी जो है अपने साथ थोड़ा soil पार्टिकल्स को भी लेकर नीचे चले आती है और एक फिंगर लाइक चैनल बना देती है, देख रहे हो ये फिंगर लाइक चैनल बना हुआ है ना, इस टाइप ऑफ इरोजन को जो है हम लोग रिल इरोजन कहते हैं, जो कि अब काफी ज्यादा छोटा लेवल में हमें देखने को मिलता है। अगर आपको इसको, अ, you know diagram में बनाना है तो आप ऐसे बना सकते हो, राइट, that rill erosion कुछ ऐसा होता है, है ना, जो कि फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बेसिकली यहाँ पर बना देता है। यहाँ पे थोड़ा घास फूस बना देना, समझ रहे हो। तो यहाँ पे एक इस टाइप ऑफ हमें रिल इरोजन देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट is gully erosion. देखो हम लोगों ने रिल इरोजन ये वाला पढ़ा, बट जब रिल इरोजन और भी बड़े-बड़े हो जाते हैं ना, बहुत बड़े-बड़े हो जाते हैं, क्यों भैया? क्योंकि रन ऑफ का इंटेंसिटी जो है उस रीजन में बहुत ज्यादा बढ़ जा रहा है। क्यों? क्योंकि वाटर का वॉल्यूम जो यहाँ से, अ, ऊपर से रन ऑफ हो रहा है वो बढ़ जा रहा है, ठीक है, ऊपर से स्लोप भी बढ़ जा रहा है। इसी के कारण ये रिल्स जो है ये बड़े-बड़े होकर गली इरोजन्स हो जाते हैं, जो क्या बड़े-बड़े गलीज बना दे रहे हैं। देख रहे हो कितने बड़े-बड़े गलीज बन गए यहाँ पर, है ना। और ये लेकिन लेटर स्टेजेस में जो है ये रिवाइंस का फॉर्मेशन कर लेता है। रिवाइन का फॉर्मेशन क्या होता है, देखो सोचो ये जो गली बना ना ये और भी डीप चला जाएगा, ठीक है, एक मतलब स्टीप और कैनियन टाइप का बना देगा, उसको हम लोग रिवाइंस कहते हैं, राइट। तो gully erosion ultimately leads to the formation of ravines also, but at a later stages, है ना।
नेक्स्ट टाइप आ जाता है शीट इरोजन। अब अच्छा, अब देखो क्या हुआ, हम लोगों ने गली इरोजन पढ़ लिया, क्या होता है। अब जब ऐसे ही बहुत सारे गलीज मिल जाते हैं, मिल जाएंगे, मिल जाएंगे, मिल जाएंगे, एक टाइम में क्या आएगा दैट ये वाला पोर्शन, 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 ये वाला और ये वाला गायब हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि पूरा शीट ही उठ के भाग जा रहा है ना, मतलब इतना ज्यादा गली जो मिल गया ये पूरा शीट ही बीच से गायब हो जाएगा, ठीक है। और क्या बचेगा, ये वाला पार्ट और यह वाला पार्ट, मतलब ये पूरा शीट ही उड़ जा रहा है, समझ रहे हो, मतलब it removes the whole top surface, ये पूरा टॉप सरफेस ही उड़ जाएगा। उस सिचुएशन में हम इस टाइप के इरोजन को कहते हैं शीट इरोजन। कोई शक यहां पर? नेक्स्ट आ जाता है स्प्लैश इरोजन। स्प्लैश इरोजन क्या होता है, जब भी रेनफॉल बहुत तेजी से गिरता है ना, तो वो क्या करता है दैट धरती को टकराता है। अब धरती को जब टकराता है तो धरती के जैसे ये देखो नीचे गिर रहा है, ये जैसे टकरा रहा है ना, तो नीचे से जो मिट्टी है वो स्प्लैश करके इधर भाग जाती है, कुछ इधर भाग गई, कुछ इधर भाग जाती है, कुछ इधर भाग जाती है, समझ रहे हो, उसको हम लोग क्या कहते हैं, स्प्लैश इरोजन। कोई शक यहां पर? चलो नेक्स्ट आ जाते हैं स्लिप इरोजन में। स्लिप इरोजन क्या होता है, देखो, देख रहे हो, जैसे आप सोच लो ये वाला डायग्राम अगर आपको अच्छे से दिख नहीं रहा है ना, सोचो ये एक आपका हिल बनाया हुआ है, राइट, है ना। अब सोचो अचानक से क्या होता है दैट बहुत समय हम लैंडस्लाइड देखते हैं ना, बट कभी-कभी क्या होता है ना, सॉलिफ्लक्शन के कारण भी लैंडस्लाइड होता है, राइट। और उस समय क्या होता है दैट सोचो ये वाला पार्ट है, ठीक है, ये वाला पार्ट जो है ना, ये वाला पार्ट जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, ये वाला पार्ट जो है लूजन अप हो जाता है, है ना। मतलब यहाँ का जो soil है ना वो पानी के साथ धीरे-धीरे सैचुरेट होना स्टार्ट होता है, मतलब ये वाला soil धीरे-धीरे लूजन अप हो गया, तो क्या होता है ना दैट एक पार्ट ऑफ soil जो है, यह वाला पार्ट, यह वाला उठकर जो है ना आपका जाके इरोड हो जाती है, ये पूरा वाला पार्ट, ठीक है, यहां से गायब हो जाती है। और क्या कैसा हमें दिखता है, कुछ ऐसा हमें दिखता है, रुको, है ना, इस टाइप से, समझ रहे हो, इसको हम लोग कहते हैं स्लिप इरोजन, ठीक है, जहां पर एक बड़ा सा soil मास या फिर बड़ा सा रॉक मास जो है वो स्लिप डाउन हो जाता है थ्रू आउट द सरफेस। देख रहे हो ये ऐसा था, ये स्लिप डाउन होके नीचे चला गया ना जी, है ना, यही वाला डायग्राम बनाना, लेकिन ज्यादा नंबर आएंगे इसमें आपको। और ध्यान देना ये लेकिन लोकलाइज्ड इन नेचर होता है, अनलाइक, uh, आपका जाके, uh, लैंडस्लाइड्स, क्योंकि लैंडस्लाइड्स भी as such localised in, uh, nature ही होता है, बट लैंडस्लाइड जो है ना एक बड़ा सा चंक, मतलब जैसे लैंडस्लाइड अगर हो रहा है ये पूरा रीजन आपका जाके धस के नीचे चला आता है, ये भी रीजन आ जाता है। बट यहाँ पे एक पोर्शन, एक छोटा सा पोर्शन ऑफ द लैंड जो क्या सॉलिफ्लेक्शन के कारण जो रिस्पेक्टिवली इस रीजन को छोड़ दिया है, वही सिर्फ स्लिप आउट होता है from its parent topographical feature, right. तो इसको हम लोग कहते हैं, इस टाइप के इरोजन को हम लोग कहते हैं स्लिप इरोजन।
नेक्स्ट होता है स्ट्रीम या फिर बैंक इरोजन। कभी-कभी क्या होता है दैट ये जो है ना पानी बहुत ज़्यादा बहाव में चलती है। अब पानी अगर चल रही है तो देख रहे हो यहाँ पे इस रीजन को काटते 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 इस रीजन को काट देती है पूरा, ठीक है। तो इसके कारण क्या हो रहा है, बैंक को पूरा काट दे रहा है, है ना। और जब ये मैच्योर स्टेज में जब मियांडरिंग नेचर शो करती है तभी भी हमें इस टाइप ऑफ काट, काटता हुआ दिखता है। जैसे सोचो ये वाला है, ठीक है, ये वाला एक मियांडरिंग वाटर है, है ना। अब सोचो यहां से पानी आया तो यहां से जो पानी आ रहा है ये डायरेक्टली इस पार्ट को हिट कर रहा है ना जी, या फिर इनडायरेक्टली लो, यहाँ पे आपको और भी समझाने में अच्छा होगा। सोचो यहाँ से पानी आ रहा है, यहाँ से जो पानी फ्लो से आ रहा है ना, तो पहले तो इस, ये पानी कहाँ है, सीधा इस पार्ट को हिट करेगा। इस पार्ट को अगर हिट करेगा तो देखो इस पार्ट को हिट कर रहा है पानी, मतलब यहाँ पे इरोजन करता करते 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 यहाँ पे क्लिफ क्रिएट कर देगा, है ना। देखो एक तो पॉइंट ऑफ टाइम तक रहेगा जब तक क्लिफ अपने आप को संभाल सकता है, बट उस पॉइंट के टाइम के बाद जो है क्लिफ अपने आप को संभाल नहीं पाएगा। ऑलराइट, उसके बाद यह पूरा जो क्लिफ है ना ये धड़ाक से नीचे गिर जाएगा। समझ रहे हो बात? तो that results in stream and bank erosion, और इसी के कारण हमें यहां पर फ्लैश फ्लड भी देखने को बहुत समय मिलता है, ठीक है। क्यों भैया? क्योंकि फ्लैश, सोचो अचानक से you know, cloud burst हो गया, राइट, तो फ्लैश, फ्लैश फ्लड हुआ। फ्लैश फ्लड के कारण अचानक से रेट ऑफ वाटर जो यहां से बह रही है वहां का रेट ऑफ वॉल्यूम जो है काफी ज्यादा बढ़ गया, मतलब water accelerated, accelerates the water volume, है ना, जिसके कारण ये जो है ना वाटर का लेवल ऊपर जाएगा और ये बैंक को कट करता रहेगा, करता रहेगा, करता, मतलब लैटरल इरोजन बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि ऑटोमेटिकली यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ जा रहा है। वही चीज तो हम लोगों ने चैनल मॉर्फोलॉजी में पढ़ा था ना, दैट सोचो कोई रिवर चैनल है जहां पर वॉल्यूम अचानक से अगर बढ़ जाता है तो पहले तो ये you know नीचे में आपका वर्टिकल इरोजन करता है, राइट, बट एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद जो है ये लैटरल इरोजन करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। वही चीज यहां पर होता है, अचानक से जब भी वॉल्यूम बढ़ जाता है ना तो ये लैटरल इरोजन करना स्टार्ट कर देता है और उसी के कारण हमें स्ट्रीम या फिर बैंक इरोजन देखने को मिलता है। Next is seashore erosion. Seashore erosion तो नाम से ही पता चलता है दैट ये जो समुद्र की लहरें जो बहुत ज्यादा इंटेंसिटी से टकराती है ना स्ट्रॉन्ग वेव की तरह, तो उसके कारण धीरे धीरे इरोड करते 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 जो है ये रीजन को ओवरऑल इरोड करते हुए दिखती है, ठीक है।
So yeah this is the end of today's class. मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट क्लास में। बट अगेन दोस्तों, Smart Rankers App को डाउनलोड कीजिए, नीचे में इस डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक दी गई है और अपने Geography Optional के क्लासेस में आप इनरोल कर सकते हैं। Bye bye.